इसरो के वैज्ञानिक ने एक बार फिर से इतिहास रचते हुए दुनिया भर के वैज्ञानिकों को हैरान कर दिया है चंद्रमा की धर्ती से बड़ी खुश्खबरी आ चुकी है विक्रम लेंडर और प्रज्ञान रोवर की नींद एक बार फिर से खुल चुकी है हमारे इसरो के वैज्ञानिक लगातार कई दिनों से चंद्रयान 3 से संपर्क साधने की कोशिश में लगे थे और आज इसरो के वैज्ञानिकों की मेहनत रंगलाई चंद्रयान 3 एक बार फिर से चंद्रमा की धर्ती पर उठ खड़ा हुआ है नींद खुलते ही प्रज्ञान रोवर ने सबसे पहले चंद्रमा की अंधेरी रात में सुनाई देने वाली एक भयानक आवाज को भेज दिया है वह कौन सी आवाज है आगे आपको इस वीडियो में सुनाएंगे लेकिन उससे पहले अगर आप भी इसरो के वैज्ञानिकों को सपोर्ट करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके कमेंट में जय हिंद लिखतीजिए और चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए दोस्तों, जैसा कि हम सब भारतिये को पता है कि चंद्रयान 3 को 14 जुलाई को श्री हरी कोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर से लांच किया गया था 40 दिनों की लंबे सफर के बाद हमारा चंद्रयान 3 23 अगस्त को चंद्रमा की धरती पर सफलता पुर्वक लैंड किया था और इसी के साथ हमारा देश चंद्रमा के साउथ पोल पर जाने वाला दुनिया का पहला देश बना था चंद्रमा की धर्ती पर लैंड करते ही चंद्रयान 3 ने ऐसे ऐसे कारणामों को अंजाम दिया है जो आज तक दुनिया भर की बड़ी-बड़ी स्पेस एजेंसियां भी नहीं कर पाई थी चंद्रमा की धर्ती पर अशोक स्तंभ और इसरों के लोगों को छाप दिया चंद्रमा की धर्ती पर चंद्रयान 3 ने एक ऐसी छाप छोड़ दी है जो लाखों वर्षों तक नहीं मिटने वाली इसके बाद प्रग्यान रोवर और विक्रम लेंडर ने चंद्रमा पर बहुत से खोजों को अंजाम दिये जिसमें चंद्रमा की सतह का टेंपरेचर का पता लगाया गया साथ ही चंद्रमा की मिट्टी में उपस्थित ऐसी कई तत्तों को खोज निकाला गया है जो चंद्रमा को और गहराई से जानने के लिए दुनिया भर के वैज्ञानिकों के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी है हमारे चंद्रियान 3 ने चंद्रमा पर सलफर और ऑक्सीजन जैसी महत्वपूर्ण तत्वों को खोज निकाला है इसके साथ ही चंद्रमा पर आने वाले भूकंप का भी पता लगाया है जो हम सभी भारतवासियों के लिए बहुत गर्भ की बात है हमारे चंद्रियान 3 चंद्रमा पर 14 दिनों तक रिसर्च करने के लिए डिजाइन किया गया था लेकिन कुछ कारणों के चलती विक्रम लैंडर और प्रग्यान रोवर के सोलर पैनल पर ठीक से धूप नहीं पड़ रही थी जिसके चलते प्रग्यान रोवर और विक्रम लैंडर सहित 12 दिनों तक ही काम किया गया इसके बाद प्रग्यान रोवर और विक्रम लैंडर की बैटरी फुल चार्ज करके स्लीप मोड में डाल दिया गया था हम सभी भारतवासी उम्मीद लगा कर बैठे हैं कि जब चंद्रमा पर 14 दिनों बाद फिर से सूरज का उदय होगा तो हमारा प्रग्यान रोवर एक बार फिर से चंद्रमा की धर्ती पर चलने लगेगा दोस्तों आपको बता दें कि अब हम सभी भारतवासियों को इंतजार खत्म हो चुका है चंद्रमा की काली रात समाप्थ हो चुकी है चंद्रमा पर सूर्य का उदय हो चुका है और हमारे वैज्यानिक लगातार चंद्रयान 3 से संपर्क साधने में लगे हैं चंद्रमा पर 19 सितंबर को ही सूर्योदय हो गया था। इसके बाद हमारे वैज्ञानिकों ने 2-3 दिनों का इंतजार किया, जिससे प्रज्ञान रोवर और विक्रम लेंडर की बैटरी द्वारा से चार्ज हो जाए। चंद्रमा पर द्वारा उजाला होने के बाद पहली बार 22 सितंबर को इसरो के वैज्ञानिकों ने विक्रम लेंडर के रिसीवर को सिगनल भेजा था। लेकिन विक्रम लेंडर के रिसीवर ने इस सिगनल का कोई भी रिस्पांस नहीं दिया। इसके बाद इसरो के वैज्ञा और विक्रम लेंडर का कोई रिस्पांस नहीं मिल रहा था। ऐसे में सब को लगने लगा था कि हमारा विक्रम लेंडर और प्रग्यान रोवर अब कभी नहीं उठेगा। कुछ लोगों का मानना था कि चंद्रमा की कड़ाके की ठंड में प्रज्ञान रोवर और विक्रम लैंडर में लगी बैटरियां खत्म हो चुकी होगी, अब जिसके चलते चार्ज नहीं हो पा रही है. लेकिन इसी बीच इजरो के वैज्ञानिकों ने एक बड़ी खुशखबरी दे दी है. पहले जब चंद्रयान को इजरो के स्पेस सेंटर से सिगनल भेजा जाता था, तो चंद्रमा की तरफ कोई भी रिस्पांस नहीं मिल रहा था. लेकिन अब आपको बता दें कि अब हमारा चंद्रयान थी रिस्पांस करने लगा है. चंद्रयान थी अब हमारे द्वारा भेजे गए सिगनल को रिसीव करके चंद्रमा की धर्ती सिगनल को भेज रहा है. लेकिन अभी चंद्रियान द्वारा भेजा गया सिगनल बहुत ही कम फ्रिक्वेंसी का है जिससे चलते प्रज्ञान रोवर और विक्रम लेंडर से अभी संपर्क नहीं साधा जा पा रहा है दोस्तों, आपको बता दें कि फ्रिक्वेंसी धीरे-धीरे बढ़ रही है और जल्द ही इसरो के वैज्ञानिक चंद्रियान तीन से द्वारा संपर्क करने में जुट जाएंगे कल इसरो के वैज्ञानिक S. सोमनाथ ने संसर टीवी में इंटर्व्यू देते हुए बताया कि हमारा विक्रम लेंडर और प्रज्ञान रोवर अभी सही सलामत है और उसके द्वारा से उठने की पूरी उम्मीद है इसरो ने बताया कि हमारा चंद्रियान तीन चंद्रमा पर पढ़ने वाली कडाके की ठंड को भी जहल सकता है इसे माइनस 200 डिग्री सेंटिग्रेट के तापमान को जहलने के लिए टेस्ट किया गया था दोस्तों, आपको बतादें कि चंद्रमा पर इस समय बहुत ही कडाके की धूप है प्रज्ञान रोवर और विक्रम लेंडर के सोलर पैनल पर सूर्य की किरणे सीधे पढ़ रही है जिसके चलते हमारा प्रज्ञान रोवर और विक्रम लेंडर गर्म हो चुका है वैज्यानिकों का मानना है कि प्रज्यान रोवर और विक्रम लैंडर के सारे उपकरण एक्टिव हो चुके हैं और अच्छे से कार्य करने लगे होंगे प्राबलम सिर्फ सिगनल को भेजने में आ रही है ऐसा लग रहा है जैसे कभी विक्रम लैंडर ठीक से काम नहीं कर रहा है जिसके चलते उसका रिसीवर इसरो द्वारा भेजे गए सिगनल रिसीव नहीं कर पा रहा है इसरो के वैज्ञानिक इसे ठीक करने में लगे हैं इसरो की सहयोगी स्पेस एजिंसी भी हमारे चंद्रयान 3 को लगातार सिगनल भेजे जा रही है। अभी तक इसरो के हाथ कोई भी सफलता नहीं लगी। उम्मीद तो है यही है कि प्रज्ञान रोवर एक बार फिर से उठेगा और चंद्रमा की धर्ती पर चलकर आगे से चोड़ा कर चुका है। दोस्तो, जैसा कि हम सभी को पता है कि हमारा चंद्रयान चंद्रमा के जिस साउथ पोल पर लैंड किया है, वह बेहद ही रहस्य से भरा पड़ा है। वहाँ पर ऐसे ऐसे रहस्य है जिसके बारे में आज तक दुनिया की कोई भी स्पेस एजिंसी पता नहीं लगा पाई है क्योंकि आज तक चंद्रमा की साउथ पोल पर दुनिया का कोई भी देश गया ही नहीं था। भारत ही एक ऐसा एकलोता देश है जो चंद्रमा के साउथ पोल पर जा चुका है और हमारे चंद्रयान तीन ने चंद्रमा के साथ साउथ पोल पर बहु यह रही चंद्रियान तीन द्वारा भेजी गई भयानक आवाज। यह अगर संभव हो पाता तो इसरो के वैज्यानिक की कड़ी मेहनत और हम सभी भारतिय वासी को प्यार और सपोर्ट की जरूरत है। दोस्तों, आपको क्या लगता है? कि हमारा विक्रम लेंडर एक बार फिर से उठ खड़ा होगा। क्या हमारे इसरो के वैज्यानिक एक बार फिर से इतिहास रच देंगे? आप अपनी राय कमेंट में जरूर दें। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों को भी शेयर कर दें।